यह हमने एक ऐसी डिवाइस बनाई है जिसका यूज करके हम अलकोहल लेवल को टेस्ट कर सकते हैं इसमें अलकोहल सेंसर लगा हुआ जिसके सामने अगल एक कोई कंटेंट आता है तो यहां पर एलड़ी जब एक इस्प्रेइन सब्स्क्राइब हो और जैसे स्प्रेइ आप तो आप देख सकते हैं आर्कोहल के कोड़ी इसमें बढ़ रही है तो इसमें अलकोहल का कंटेंट जितना ज्यादा होगा उतनी नम्मर अफरी ज्यादा क्लो करेंगी अब हम देखते हैं स्केट को कैसे बनाना है इसको बनाने के लिए जो भी रिक्वाइड कॉम्पोनेंट्स हैं वह सारे हमारे तरफ से आपको प्रवाइ इसमें पावर शुल्डिंग आरेन और शुल्डिंग वाइर यह सारी चाहिए तब ही आप इस पीसीव को कम्टीट कर सकते हैं तो बनाना शुरू करने से पहले देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से कॉम्पोनेंट्स लगे हैं और कैसे हमें पीसीवी बोर्ट पे लगाने हैं जैसा आप देख सकते हैं यहां पर पीसीवी बोर्ट में पाउर सप्लाइए कनेक्शन है तो यहां पे यह जो बोर्ड हमारा इसमें सारे कॉमपोनेंट्स को हमें लगाने हैं तो इस पे आप इस टॉप साइट से सारे कॉमपोनेंट्स लगाएं यह बॉटम लेयर है जिदर देन यहां पावर स्विच्छ लगाना है जो पावर सप्लाइप आप और अाफ करेंगा यानि एक तो यहां लगाना है यहां बना हुआ है यानि इस पॉइंट यहीर पे आना चाहिए इस बॉर्ड के तो इसको हम जब पीसे भी बोर्ड पर लगाएगेग इस को आना तो इसका ध्यार नहीं जो पॉस्टिफ पिन है यानि जो सबसे बड़ी वाली लेग है वह यहां इस कॉर्णर पे आनी चाहिए इसके बाद एक कपसिटर लगा हुआ आजने का यह से नही जाता है जो पैल से च用 के जहते हैं तो इसका पॉस्टिफ पिन जोंड़े ना चाहिए हए यहां पे आप देख स्कुन म्हें पाज जोंवाइब नेगेटीव देखने के लिए strip को भी हम देख सकते हैं तो इस पे हमें इसे लगा लेना है यहां पी यह लग जाएगा तेन एक regulator ऐसी लगानी है रेगुलेटर ऐसी लगाने कि से पहले आप यहां तो बेस लगा ले बर श्रिप जैसा यहां लगा हो आप देख सकते हैं या फिर हम डायरेक्टली वी से लगा सकते हैं तो लेकिन इसका डायरेक्शन इसका फेस तरफ होना चाहिए इस इसी वहां वोल्टीज को रेगूलेट करना होता है यह जो भी पार सप्लाइ आरही है उसको फायवड में से प्रेगूलेटर 5 पार सप्लाई देन जो मेन कॉंपोनेंट है स्पीसीबी बोड का वो यह ऐसी है यह लेडी बार इंडिकेटर आइसी LM3914 इस आइसी को यहां में लगाना है लेकिन इसको लगाने से पहले एक बेस हम लगा लेते हैं यहां पे इस डायरेक्शन में बेस लगाने का बेनेफिट यह होता है कि ऑसी को कभी में रिपलेस कर सकते बेस का जो नौच है आप देख सकते हैं अब डेस पर एक कॉर्णर एक साइड में कट बना होता है यह इस तरह होना चाहिए और इसी से आइसी की भी नौश मैश करनी चाहिए इसके लावा इस पीसीवी बोर्ट पे कुछ कॉम्पोनेट्स लगें जैसे यह रिजिस्टेंसे से यह पोटेंशियोमेटर है प्रीसेट और यह लीडी है पार सप्लाई को इंडिकेट करने के लिए यह रिजिस्टेंसे जो यहां पर सलकाइए तो कि सब्सक्राइब यहां पर यस चिछ में फिर से इसकस्तों हो बड़ी वाली होती है यह आक अलीडी को स 안गाने से पहले अध्यान में तरह अने चाहिए यानि इस तरह से LED को हमें यहां लगा लेना है और बाकि यह सारी LED जो भी है उनकी डारेक्शन सेम है सबके सबका फ्रैट सर्फेस अंदर है यानि सबका कैथोर्ड जो है अंदर की तरफ होगा आनोड बाहर की तरफ होगा यह सारे ऐसे लग जाएंगे इस पहले तो इस तरह से सरे lot लगाने के बाद उनकी सोलडिंग करते जाएंगे और सोलडिंग करने के बाद जो एक्सता पींट सोगे उनको कट कर लेंगे कट करने के बाद पावर सप्लाई एक बार हमें टेस्ट करनी होगी कि इस डिवाइस का इंपुट पावर सप्लाई आप देख सकते हैं 12 वोल्ट यह जो भी अपने कनेक्ट किया हुआ है वह लगेगा वह आएगा और और पूट पर रेगुलेटेट 5 वोल्ट आना चाहिए जो 5 वोल्ट आपे 3.6 वोल्ट